अलो श्राइब वेल्कम बैक्स तो माइ चानल आज मैं बना रही हूं सोया चाप रोल और यह बहुत ही टेस्टी लगते है खाने में मैंने यह फ्रोजन सोया चाप लिया है यह आसानी से मिल जाएंगे से मार्केट में बनाना बहुत hी एजी है और ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं एक तो मैंने यह पानी Elder ह incarnate दे अब तोने मुख धुर्थ है तो इसमें अब रे法 कुई में मेवनी, चीली साथ & चीली सास चीली अलुट सब्स डीया है टोफ शाप देटेटी लिए हैं चीली फ्लेक्सवीद अब साल्ट है मौने गड़ें काफ़्ेज मिक्स करेंगे लिडेटी बड़ा है से जोया निकाल लिए है और यहां पर मैं बनाऊंगी सोया चाप को मैरिनेट करने के लिए तो मैं यहां पर ले रही हूँ 4 टेबल स्पून दही और इसमें मैंने थोड़ा सा नमक डाला है और हल्दी लाल मिच पाउडर मैंने ये कश्मीरी लाल मिच पाउडर लिया अ छाब करते हैं सोया चाप करें ये कटे लिए अब हम यहां चाप को करेंगे हाफ ए Comes के लिए तो यह सारी अच्छे से कट कर लिए अब हम से अचाप को थोड़ी देख लिए अलब रखते हैं अब मैं आटा बना लेती हूं तो यहां पर मैंने एक और बढ़कन ले लिया है इसमें मैंने एक कप टाला है मैदा और एक कप मैंने डाला है गेहूं का आटा और इसमें थोड़ा सा नमक और टू टेबल स्पून मै अच्छे से मिक्स कर लिया है अब मैं थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसका इक डो बना लेंगे तो इससा चापाती कर बनता है उसी तरह से हमें डो बनाना है इसका तो डो रेडी हो गया है अब मैं इसे डग दूंगी और 15 मिनिट के लिए रेस्ट के लिए तो यह देखिए एक तरफ से यह रेडी हो गए है अब मैं इने पलट दूंगी और इसके उपर थोड़ा ओर डालूंगी और इसे आप ऐसे ही पलटते हुए फ्राइ करें तो यह देखिए सोयाचा आप रेडी हो गए है और देखिए कितना अच्छा कलर आया इसमें और पैचे आदर नहीं जाता है दो यह पाट हरे थोड़ा ऑफ अपाटी दूंगी और इसको मैं डोन तड़ाय थोड़ा स करना है और इसको मैं दोनों परफ से अच्छे से इसको सेख लूँगी यह देखिए रेडी हो गया है तो मैंने यहां पे सोया चाप को पीसे में कट कर लिया है और अब मैं इसमे टालूँगी एक चमच सॉस और चाट मसाला थोड़ा सा नमक और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे तो मैं अपने टेस्ट की अकॉर्डिंग और भी आप मसाले एड़ कर सकते हैं तो मैंने यहां पे चपाती ले ली हैं जो सॉस रेड़ी किया था वो इसके उपर हम अच्छे से लगा लेंगे और इसके उपर अब मैं रखोंगी चाप को तो मैंने यहां पे कुछ वेजीज भी कट करी हैं तो मैंने अनियन और शिम्ला मिर्च लिया है तो आप चाहें तो जो भी आपको वेजीज अच्छी लगती हैं आप वो डाल सकते हैं तो मैं यहां पे कच्छे यूज कर रही हूँ आप चाहें तो इसे साटे भी कर सकते हैं और अब मैं डालूंगी हरी चटनी थोड़ा सा चाट मसाला तो मैंने यहां हरी चटनी को भी मैंने पीसके रखा हुआ है तो अच्छा थिखा सा अच्छा लगता है चाप सोया चाप रोल और इसको आप इसी तरह से रेडी कीजे और अपने अकॉर्डिंग भी इसको आप वज तो यह देखिए सोया चाप रोल रेडी हो गया है यह बहुत ही टेस्टी और हल्दी होता है तो आप मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको कैसा लगा थैंक यू